चलिए स्टार्ट करते हैं आज fifth question. Two ropes are tied together at C. एक पॉइंट है सी जहां पर ये दो रोप्स हैं जो कि टाइड है, ठीक है। If the maximum permissible tension in each rope is 3.5 kilo newton, क्या मतलब है? The maximum permissible tension in each rope is, मतलब मान ले रहा है कि अगर जो टेंशन है, ठीक है, किसमें, रोप में, उसका मैक्सिमम वैल्यू क्या है, वो क्या है मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू है आपका 3.5 किलो न्यूटन। क्या बोलता है, if the maximum force P that can be applied, maximum force P, ठीक है, ये पी है, ये अगर मैक्सिमम फोर्स पी जो लग रहा है उसका क्या करना है, डायरेक्शन निकालना है। एक तो पी की वैल्यू चाहिए और दूसरा क्या उसका डायरेक्शन चाहिए, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, टेंशन लग रहा है रोप में, ठीक है। अब टेंशन कहाँ कहाँ लगता है, जैसे फॉर एग्जांपल अपन बोल सकते हैं टेंशन रोप में लगेगा, बेल्ट पे लगता है, केबल पे लगता है, ठीक है। तो ऐसा कोई मेंबर है जो कि लचीला होता है तो हम वहां पर वहां टेंशन लगता है, ठीक है। तो टेंशन का जो वैल्यू दे दिया है, जिसे हम अपन टी मैक्स जो बोलते हैं, टी मैक्स को क्या बोल सकते हैं, टेंशन टी ले रहे हैं और मैक्सिमम को टी मैक्स, ठीक है। वैल्यू कितना है, 3.5 किलो न्यूटन, ठीक है। ये मैक्सिमम परमिसिबल कंडीशन दिखा रहा है। अब क्या बोलता है कि क्या चाहिए, पी की वैल्यू अपने को चाहिए और दूसरा क्या चाहिए, थीटा की वैल्यू चाहिए, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, इसका सबसे पहले क्या बनाना है अपने को, FREE BODY DIAGRAM. FREE BODY DIAGRAM का क्या है, क्या है, अब जैसे इसमें एक फोर्स लग रहा है यहां पर पी, ये क्या बना रहा है आपका थीटा, ठीक है। अब जब टेंशन की बात करती है ना तो हम एक एरो हमेशा ऐसा बनाएंगे, ठीक है, कि ये टेंशन पे है, यहां से ये टेंशन शो कर रहा है, यहां से टेंशन शो कर रहा है, इसका नाम हम रख लेते हैं टी बी सी, इसका नाम रखते हैं अपन टी ए सी, ठीक है। तो अगर ये 50 है तो ये क्या होगा, ये भी 50 डिग्री होगा, और ये 20 है तो ये भी क्या होगा, ये भी 20 डिग्री होगा, है ना। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, यहां से एक फोर्स लगाएंगे टी बी सी और इसको क्या बोलेंगे अपन, 50 डिग्री, ठीक है। और सेम ऐसा एक फोर्स जाएगा यहां, उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, 20 डिग्री, इसका नाम क्या होगा, टी ए सी, अब क्या करेंगे, सिग्मा एफ एक्स लगाएंगे। Sigma F x is equal to zero. यहाँ पर इक्वल टू जीरो क्यों है, क्योंकि equilibrium कंडीशन पर यहाँ से मूव नहीं कर रहा है। क्या हो रहा है, जैसे कि मान लेते हैं दो फोर्स है, एक ऐसा सॉरी मान लेते हैं जैसे कि दो रोप्स हैं, ठीक है, दो रोप्स ऐसे हैं, वहां से एक और फोर्स पी फोर्स करके खींच रहा है कोई, तो ऑब्वियसली वो यहाँ पर पुश होगा, इस डायरेक्शन पे पी फोर्स पे पुश होगा, तो उसको खींचने के लिए अपन बना, तो ये सी पॉइंट क्या है आपका equilibrium कंडीशन है, तो इसीलिए अपन सी पॉइंट को कंसिडर करते हुए equilibrium FreeBodyDiagram बनाए हैं। अब क्या है, sigma F x is equal to zero, that means P cos theta, ठीक है, plus T B C cos fifty degree, ये दोनों इस डायरेक्शन पे और ये इस डायरेक्शन की अगर बात करें तो क्या लिखेंगे, टी ए सी, ठीक है, कॉस ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं P cos theta is equals to T A C cos twenty degree minus T B C cos fifty degree. इसको इक्वेशन वन मान लेते हैं, ठीक है। फिर क्या करेंगे, सिग्मा एफ वाई निकालेंगे। सिग्मा एफ वाई क्या कैसे निकालेंगे, अपवर्ड फोर्स डाउनवर्ड फोर्स, तो इसमें क्या अपवर्ड क्या है, P sine theta is equal to क्या लिखेंगे, टी ए सी। अब यहां पर ये कॉस आ चुका है तो यहां पर क्या आएगा, ये sine twenty degree minus T B C sine fifty degree, ठीक है। ये इक्वेशन क्या हो गया आपका, सेकंड इक्वेशन। अब क्या देख रहे हैं कि पी अननोन है और थीटा भी अननोन है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि मैक्सिमम कि maximum permissible tension force, maximum permissible tension, ठीक है, कहाँ लग रहा है, इन ईच रोप्स, मतलब ये दोनों रोप पे लग रहा है। तो अब हमको अगर पी और थीटा का वैल्यू सॉल्व करना है तो हमको ये मान के चलना पड़ेगा कि यहाँ और ये दोनों रोप में मैक्सिमम फोर्स लग रहा है। तो इससे क्या समझ में आया, इससे ये समझ में आया कि टी ए सी और टी बी सी इसको हम लोग 3.5 किलो न्यूटन ले सकते हैं। अब बार बार ऐसा ना लिख के अपन इसको टी भी ले सकते हैं अपने एजम्पशन के लिए, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इक्वेशन वन, ठीक है। अब पी की वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू को डिवाइड करेंगे इक्वेशन वन से, ठीक है। P sine theta upon P cos theta, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या निकलेगी, अब क्योंकि सब टी एक बराबर है तो टी को हम कॉमन निकाल लेते हैं, इससे टी कॉमन निकल जाएगा तो क्या निकलेगा, T sine twenty degree minus sine fifty degree, उसी तरीके से इस इक्वेशन से क्या टी बाहर निकाल लेते हैं तो क्या जाएगा, cos 20 degree minus, sorry इस पे एक गलती है कि ये प्लस होगा माइनस नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों डाउनवर्ड एक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका पॉजिटिव आया और यहाँ पर क्या आ जाएगा कॉस 50 डिग्री, ठीक है। तो टी टी तो कट गया, पी पी भी कट गया, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम टेन थीटा लिख सकते हैं, tan theta, tan theta is equal to क्या आएगा, टेन थीटा में क्या आ रहा है इसमें, sine 20 plus sine 50 upon cos 20 minus cos 50। Value क्या आ रहा है 3.732, ठीक है। इसका टेन इनवर्स करते हैं तो टेन इनवर्स करने से इसकी वैल्यू कितनी आ रही है 75, that means theta की वैल्यू क्या हो गई 75, 3.732। तो थीटा की वैल्यू क्या निकली अपने को 75 डिग्री, ठीक है, 75 डिग्री। अब 75 डिग्री तो अपने को निकल गई। अब अपन को क्या चाहिए, पी की वैल्यू चाहिए। पी की वैल्यू निकालने के लिए किसी भी इक्वेशन को ले सकते हैं, तो फर्स्ट इक्वेशन लेते हैं, तो क्या ले रहे हैं, P cos theta is equals to T A C cos 20 degree minus T B C cos 50 degree. अब इसमें भी फिर टी कॉमन ही आए तो टी कॉमन बाहर निकाल लेते हैं, क्या लिख सकते हैं cos 20 degree minus cos 50 degree. अब क्या है cos 20 degree, sorry cos 20 degree minus cos 50 degree, ठीक है। इसको सॉल्व करने से कुछ वैल्यू आई, ठीक है, आई है टी 0.2969, ठीक है। क्या लिख सकते हैं कि P is equals to T की वैल्यू कितनी थी 3.5, इसकी वैल्यू कितनी आई, सॉरी 0.2969 अपॉन 69, अपॉन में क्या आएगा आपका कॉस थीटा, कॉस कितना हुआ आपका कॉस 75 डिग्री, ठीक है। तो कॉस 75 डिग्री कितना आया, तो इसको क्या करेंगे 3.5 into answer upon cos 75 degree, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है 4.015। यूनिट क्या होगा, क्योंकि किलो न्यूटन था तो ये क्या हो जाएगा आपका किलो न्यूटन, ठीक है। तो P की वैल्यू कितनी निकली 4.015 किलो न्यूटन, सॉरी P की वैल्यू कितनी आई, 4.15 किलो न्यूटन।